अगर देश के किसानों की हालत नहीं स्थरी, तो आने वाला कल अंधिरे में खो जाएगा। ये मप देखना के अत्याचारी कौन है, याद रखना, जिन्दा कौमें, पांस साल तक कभी इंतजार नहीं करती। विरोध प्रदर्शन हमारा हक है। ये वरोध फ्रदर हमारे संवेदानिक अधिकार है। और देख लीजे, कि सब कुछ शांती पूर्ड तरीके से हो रहा है। दायर सहाब कसम से कह रहे है, एक नंबर का अपवल्त तर्जे का कचप का पहलवान है। उम्मुलायम भाई। पिछा के चाटले सली के और बंद करो उसका अपूर्ण गारी है। दोटों की माला पेनाए जारी है तुम्मुलायम को। लग रहे ना बिलकुल। पहलवान की लगाएं। बस एक मोकल की तलाश में हूँ न अथुराम जी। दुनिया को बता देंगे के सरकार कैसे और किस की लिए चलाई जाती है। आज के बाद दंगल नहीं। राजनीती की कुष्टी होगी। ताजा तूफान है, सही दिशा मिल गई। तो बड़े-बड़े खेमे को खाड़ भेगेगा। एक बात याद रखना शिव। मैंने अखाड़ा बदला है। टंगल नहीं छोड़ा। इमर्जिंसी की सारी तैयारिया हो चुकी है। राजनीते में दाउपेश जरूरी-जरूर होती है। लेकिन सम्विधां के संखिलवार करने का किसी को कोई अधिखार नहीं है। ये छोटे बड़े जित्ते भी ओपोजिशन लीडर्स है ना। जस्ट पुट्टे विहाइड बास अस सून अस कॉसमल। जिंगारिय शोरू में बदल सकती है। बजादो सबको। पार्टी बनाना और पार्टी चलाना बहुत मुश्किल है। हम महाभारत के अर्जुन है। और हुसली का दूसरा नम मुलायम सिंह यादो। उत्तर प्रदेश हाथ से डिकल गया। अकराओ है तो वह हुसूलो की। हक की। जिन्दा कॉमेड। पाक सामसा के इंदिजार कभी नहीं करती। मेरे दिल कहता है के यह मुलायम आने वाले समय में मुलायम नहीं रहेगा। लोग निता जी के नाम सो जानेंगे इसे। जिन्दा कॉमेड़ नहीं करती। जिन्दा कॉमेड़ नहीं करती।